नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। देश में प्रधानमंत्री को लेकर इन दिनों काफ़ी चर्चा है। चुनाव तो आने वाले समय में है और चुनाव में अभी समय है, लेकिन चर्चा अभी से शुरू हो गई है। आपको बता दें, जदयू के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह बने थे, उसके पहले एक बैठक दिल्ली में हुई थी। उस बैठक के बाद ही उपेंद्र कुशवाहा ने ये बयान दे दिया कि आने वाले दिनों में अगर नरेंद्र मोदी के बाद कोई प्रधानमंत्री के लिए सबसे प्रबल दावेदार है तो वो है bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। इसको लेकर अब काफ़ी चर्चा आगे बढ़ चली है। फिर से एक बार ये चर्चा उठ चली है कि प्रधानमंत्री के लिए सबसे प्रबल दावेदार नीतीश कुमार है। जेडीयू के राष्ट्रीय परिषद की बैठक हुई और उस बैठक में इन सभी एजेंडों पर मुहर लग गई है और जिसके बाद ये चर्चा और ज़्यादा तेज हो चली है। विपक्ष को एक मौका मिल गया है और सीधे तौर पे विपक्ष ने नीतीश कुमार पर निशाना साधा है और नीतीश कुमार के बारे में कहा है कि नीतीश कुमार BJP के साथ, एनडीए गठबंधन के साथ रहकर कभी भी प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री के लिए नरेंद्र मोदी अभी हैं और आने वाले कई वर्षों तक BJP के लिए प्रधानमंत्री के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं है। अब इसको देखते हुए BJP के तरफ से नीतीश कुमार का बचाव किया गया है। BJP के प्रवक्ता ने यह दावा किया है कि नीतीश कुमार अच्छे नेता हैं और नीतीश कुमार ने कतई इस बात को नहीं कहा है कि वो देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। देश के प्रधानमंत्री के लिए वो उम्मीदवार हैं, लेकिन इस बात की पुष्टि उनके पार्टी के नेताओं ने की है और सीधे तौर पे कहा है कि आने वाले दिनों में अगर प्रधानमंत्री के लिए कोई उम्मीदवार हैं तो नीतीश कुमार भी संभावित हैं, लेकिन इस बार नीतीश कुमार प्रधानमंत्री का दावा नहीं ठोक रहे हैं। इन सभी बातों को लेकर अब जे, जे BJP के प्रवक्ता ने क्या कुछ कहा है, आप ये वीडियो देखिए।
कल के जदयू के राष्ट्रीय परिषद के बैठक में एक प्रस्ताव में आदरणीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को पीएम मटेरियल बताया गया। दूसरी तरफ उसी प्रस्ताव में ये भी कहा गया कि वो प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं होंगे। अगर विरोधी कुछ अलग से कुछ सोच रहे होंगे, अलग सपना देख रहे होंगे, मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे होंगे, तो उनके सपनों को आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने मीडिया के सवालों का जवाब देकर उनके सपनों को चकनाचूर कर दिए हैं। राष्ट्रीय प्रवक्ता आदरणीय केसी त्यागी जी ने ये कहा कि सबसे पुराना और ट्रस्टी एलाइज एनडीए का जदयू रहा है, अन्य प्रदेशों में भी हम साथ में चुनाव लड़ना चाहेंगे, इसलिए विपक्ष के लोग हसीन सपना नहीं देखें, मुंगेरी लाल नहीं बनेंगे, नहीं तो काफ़ी पछताना पड़ेगा।
तो देखा आपने किस तरीके से BJP के प्रवक्ता ने सीधे तौर पे नीतीश कुमार का समर्थन किया है। एक तरफ नीतीश कुमार जहां इस मुद्दे पर घिरते जा रहे थे, वहीं दूसरे तरफ अब BJP नीतीश कुमार के समर्थन में उतर गई है और प्रधानमंत्री को लेकर साफ-साफ शब्दों में कह दिया है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के लिए उम्मीदवार हैं, लेकिन इस बार दावेदारी पेश नहीं कर रहे हैं। ये बात BJP के द्वारा भी अब स्वीकार लिया गया है।